नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे MUS versus BAR के बीच होने वाली मैच के बारे में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे मैच की डिटेल्स के बारे में, उसके बाद बात करेंगे पिच रिपोर्ट के बारे में, फिर बात करेंगे प्रोबेबल इलेवन दोनों टीमों के किस तरह से रहेगी उसके बारे में, और आ, मैं कुछ प्लेयरों के स्टैट्स आपको दिखाऊंगा जिससे कि आपको अपनी खुद की एक विनिंग टीम बनाने में काफ़ी आसानी होगी, हेल्प हो जाएगी, चाहे वो Dream11 का ऐप हो या फिर कोई और भी ऐप हो। और आखिर में मैं Dream11 की तीन विनिंग टीम्स भी आपको दिखाऊंगा जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग तो हो ही सकती है, साथ ही साथ आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग भी जीत सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले फिर से एक बार रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया या फिर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, मैच की शुरू करते हैं वीडियो को मैच की डिटेल से। मैच है academic M U Sofia versus बारबा बारबरियंस के बीच। मैच ग्यारह और बारह है, दोनों दो मैचेस होने वाले दो घंटे के अंतराल से। मैच कब है तो आज ही है, मतलब सेवन्थ ऑफ जुलाई को साढ़े तीन बजे और साढ़े पाँच बजे दोनों मैचें होने वाली है। वेन्यू की बात करें तो वास, Vasil Levski national sport academy Sofia में होने वाली है दोस्तों। तो अब बात कर लेते हैं पिच रिपोर्ट की। तो batsman will make a full use of conditions at the Vasil Levski national sport academy with the ball coming nicely on the bat. मतलब ये कंडीशंस इस तरह से रहेगी कि बैटिंग के लिए पूरी तरह से अच्छे रहेंगे कंडीशंस और अच्छे से बैट पर बॉल आएगी और बैटिंग के लिए पूरी तरह से मददगार है ये पिच। तो अच्छा खासा स्कोर हो सकता है यहाँ पर, ज़रूर यहाँ पे सौ सौ के आसपास स्कोर बन सकता है। हाँ, थोड़ा एंड में अगर बॉलिंग भी साथ दे सकता है ये पिच, ऐसा नहीं कि बिल्कुल ही साथ नहीं देगा, लेकिन फिर भी यहाँ पे हंड्रेड से के करीब ही स्कोर बनने वाला है, जो कि काफ़ी अच्छा रहता है क्योंकि ये टी टेन का मैच है तो दस ओवर में सौ रन काफ़ी बढ़िया हो सकते हैं। अब बात कर लेते हैं दोनों टीमों की प्रोबेबल इलेवन या फिर आप प्लेइंग इलेवन जिसे कहते हैं उसके बारे में बात कर लेंगे। सबसे पहले एकेडमिक एम यू सोफिया की प्रोबेबल इलेवन देख लेते हैं तो वो कुछ इस तरह से रहेगी। A Jacob, Ali Rasool, A निस्कॉन निस्सॉन, B Constantine, D Vinu, H Yusuf, Ishan D'Silva, K D'Souza, K Georgie, Nikhil Oliveira, Omar Rasool. तो इस तरह से रहेगी एकेडमिक एम यू सोफिया की प्रोबेबल इलेवन या फिर प्लेइंग इलेवन आप कह सकते हैं। अब बात करते हैं बार बार बारबियंस की प्रोबेबल इलेवन, तो वो कुछ इस तरह से रहेगी। D Shipkov, D Nikolov, H Lanov, I Lavan, I Katzarski, J Hristov, M Berberian, Mohammad Faiz, N ना, नानकोव, वी हरिस्तोव, वी काम्बुरोव। तो इस तरह से रहेगी प्रोबेबल इलेवन बारबियंस की। तो अब कुछ प्लेयरों के स्टैट्स मैं आपको दिखा दूंगा, जिससे कि आपको Dream11 में के ऐप ही नहीं, ऐप में ही नहीं, किसी भी और ऐप में एक अपनी अच्छी विनिंग टीम बनाने में काफ़ी आसानी हो जाएगी, हेल्प हो जाएगी। इसे आप हॉट पिक्स या टॉप पिक्स भी कह सकते हैं। तो सबसे पहले केविन डिसूजा की बात हम बात कर लेते हैं। He is the best power hitter his side, मतलब इनके टीम के सबसे बढ़िया पावर हिटर है दो, दोस्तों, और सेकंड हाईएस्ट रनर स्कोरर है इन इस एडिशन में। अब तक उन्होंने पिचहत्तर रन बनाए, साथ साथ दो मैचेस में ही उनके पिचहत्तर रन है, जो कि काफ़ी बढ़िया साबित हो सकते हैं, क्योंकि टी टेन का मैच है दोस्तों, और टी टेन में काफ़ी मतलब कम टाइम मिलता है बल्लेबाजों को खेलने के लिए, तो इस वजह से ये पिचहत्तर रन भी काफ़ी बड़े हैं दोस्तों। उसके बाद ए जैकब की बात करें तो had a brilliant run with the last year with the bat. इन्होंने लास्ट सा, पिछले साल में काफ़ी ज़बरदस्त बैटिंग की थी, साथ ही साथ उनके देख सकते हैं दस मैचेस में 314 रन बने थे, काफ़ी ज़बरदस्त रन बने थे। साथ ही साथ अगर बात करें तो एवरेज की तो 62.8 यानी करीब करीब तिरसठ का एवरेज था इनका, और स्ट्राइक रेट तो काफ़ी ज़बरदस्त था 195.03 यानी एक सौ पचानवे से भी ज़्यादा का स्ट्राइक रेट था। और साथ ही साथ सोने पे सुहागा ये था कि उन्होंने दो विकेट्स भी लिए थे, तो काफ़ी ज़बरदस्त प्लेयर है, ज़रूर आप इनको भी शामिल करने की पूरी कोशिश कीजिएगा। उसके बाद एफ मोहम्मद की बात करें तो who can bat as well as bowl previous year, मतलब पिछले साल इन्होंने बैट और बॉल दोनों से ज़बरदस्त प्रदर्शन किया था। बैट के साथ उन्होंने 130 यानी 130 थर्टी रन तो बनाए ही थे, साथ ही साथ वो टॉप विकेट टेकर थे अपनी टीम के लिए, जो उन्होंने सात विकेट्स भी झटकाए थे, यानी काफ़ी ज़बरदस्त ऑलराउंड ऑलराउंड ऑलराउंडर प्रदर्शन था। तो ज़रूर कोशिश कीजिएगा कि इनको भी अपने साथ रखें, हम ज़रूर कोशिश करेंगे कि इन्हें हर टीम में लें। इसके बाद बात करेंगे आई काताझार्स्की की, तो was the second best player for the उनके टीम के लिए सेकंड बेस्ट प्लेयर है, क्योंकि सेकंड हाई स्कोरर बन गए हैं दोस्तों। इन्होंने भी अपने टीम के लिए 131 रन बनाए, जो कि काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, काफ़ी खतरनाक है। तो ये काफ़ी बढ़िया प्लेयर थे चारों के चारों। अब, अब बात करते हैं अली रसूल की। जी हाँ दोस्तों, इन्होंने बल्ले से तो ठीक ठाक प्रदर्शन है, लेकिन बल्ले से उन्होंने 20 रन तो बनाए ही बनाए हैं, लेकिन बात करते गेंदबाजी तो उन्होंने अब तक चार विकेट्स लिए, जो कि काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी अच्छी है। तो ज़रूर आप इनको भी अपनी टीम में लेने की पूरी कोशिश कीजिएगा। तो काफ़ी बढ़िया बढ़िया प्लेयर के स्टैट्स मैंने दिखा दिए, जिससे आपको Dream 11 के ही ऐप में नहीं बल्कि किसी भी और ऐप में अपनी एक विनिंग टीम बनाने में काफ़ी हेल्प होगी, काफ़ी आसानी हो जाएगी। अब चलते हैं Dream11 के ऐप पे और देख लेते हैं Dream11 की तीन विनिंग टीम्स, जिससे कि आपको अच्छी खासी कमाई अर्निंग तो हो ही सकती है, साथ ही साथ ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग भी आप जीत सकते हैं। चलिए दोस्तों, Dream11 के ऐप पे आ चुके हैं, आप देख सकते हैं इस मैच को थोड़ा ही टाइम बचा है। पी एल ई ये मैच का वीडियो ऑलरेडी मैंने डाल दिया है, तो आप मेरे चैनल पर जाके इसे देख सकते हैं या फिर टेलीग्राम पे भी मैंने लिंक शेयर कर दी है और वहाँ पे भी जा देख सकते हैं। तो दोस्तों अभी हम बात करने वाले हैं MUS versus BAR की, जो तीन घंटे बचे इस मैच के लिए, देख सकते हैं। तो इस पर हमें जाना है और आप देख सकते हैं पाँच घंटे में भी एक मैच है। क्रिएट अ टीम करनी होगी, अगर आपने एक भी टीम नहीं बनाई तो आप, मैंने ऑलरेडी तीन टीम्स बना के रखी, तो मैं my team पर क्लिक करूंगा और एक एक करके सब प्लेयरों के नाम आपको दिखाऊंगा और किसको कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया वो भी दिखा दूंगा। तो my team पर क्लिक करने के बाद एडिट कर लेता हूँ इस टीम को और पहले हम आ जाते हैं कीपिंग पे। तो हमने यहाँ पे चारों के चार ऑप्शन काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, हम कोशिश करेंगे एक एक दो दो करके हर टीम में इन्हें शामिल कर दिया जाए। तो सबसे पहले इस टीम में हमने डिसिल्वा को लिया है, जो कि काफ़ी बढ़िया प्रदर्शन कर रहे हैं, तो इनको हम ज़रूर शामिल करेंगे। अब चलते हैं बल्लेबाजी पर, तो के डिसूजा को हमने शामिल किया है। उसके बाद हम बात करेंगे ए निक्स निस्कॉन निसॉन को लिया है दोस्तों, ये भी बढ़िया प्लेयर है और अच्छे खासा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, तो ज़रूर आप इनको भी अपने टीम में शामिल कीजिएगा। एन नानको को इस बार फिर से इस बार शामिल किया है, तो काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, ये भी अच्छी खासी बैटिंग कर लेते हैं। तो इस तरह से तीन बल्लेबाजों के साथ हम जाने वाले। चलते ऑलराउंडर पर, तो यहाँ पे हमने डी कार कारासिमरोव को लिया है दोस्तों, ये भी बढ़िया प्लेयर है और अच्छे खासे ऑलराउंडर है और अच्छे खासे विकेटें भी निकालते हैं और रन भी मिल कम बना सकते हैं। एम एफ महमूद के हमने स्टैट्स में देखा काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, इनको तो हम किसी भी टीम में नहीं छोड़ सकते, तो हमने इस टीम में उनको भी शामिल किया है। तो तीसरे जो ऑलराउंडर है वो है ए रसूल, इनके भी स्टैट्स हमने देखे काफ़ी बढ़िया थे, तो ज़रूर आप इनको भी अपने टीम में शामिल कीजिएगा। मैंने इस टीम में भी उनको शामिल कर लिया। अब गेंदबाजी पर चलते डी विनू को हमने लिया है, तो ये भी अच्छे हैं और अच्छे खासी विकेटें इनको मिल जा रही है, तो ज़रूर आप इनके साथ जा सकते हैं। इसके बाद ए जेकब को हमने लिया है और एच यूसुफ को लिया है, इन्होंने इनको भी काफ़ी अच्छे विकेटें मिल रही है और अच्छी खासी बॉलिंग कर सकते हैं, तो ज़रूर इनको भी हमने अपनी टीम में शामिल कर लिया। आप चलते हैं कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं, किसको कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया है वो भी देख लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने कैप्टन बनाया ए रसूल को, देख सकते हैं सबसे बढ़िया प्रदर्शन रहा इस टूर्नामेंट में अब तक। तो के डी सुजा को मैंने वाइस कैप्टन बनाया, तो दोनों के दोनों काफ़ी भरोसेमंद है, ज़रूर आप इनके साथ जा सकते हैं, इन पर दाव लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। तो चलिए एक बार टीम प्रीव्यू ज़रूर करा दूंगा। सबसे पहले कीपिंग की बात करें तो डिसिओ डिसिल्वा को हमने लिया है, उसके बाद तीन बल्लेबाजों को लिया है, ए निक्सन, उसके बाद के डिसूजा और एन नैनकोहो। तो तीन ऑलराउंडर को हमने लिया, डी डी काशी सिमोरवो एफ महमूद और आई रसूल को हमने लिया। इसके बाद ए जेकब को हमने लिया, एच यूसुफ, डी विनू को और ए काता जहास्की को हमने इस टीम में लिया है। चार गेंदबाज हमारे टीम में है। कैप्टन की बात करें तो ए रसूल को हमने इस टीम में लिख रखा है, तो वही के डिसूजा को हमने वाइस कैप्टन रखा है। आप चाहे तो चेंज भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन ये सबसे भरोसेमंद मुझे लग रहे थे, इस वजह से मैं इनको कैप्टन और वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। तो काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है, ज़रूर आप इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा। स्मॉल लीग के लिए भी आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि ये टीम ग्रैंड लीग के लिए है। तो इस टीम को क्लोज कर लेते हैं और आगे देख लेते हैं दूसरी टीम को। इस टीम को सेव करते हैं, दूसरी टीम को एडिट करके दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले इस टीम में मैंने दो कीपर रखे हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हैं एच बर्को को और I D सिल्वा, इन दोनों को इस टीम में शामिल किया है। तो दो कीपर होने की वजह से हमारे पास फिर से तीन ही बल्लेबाज रहेंगे। इस बार हमने के डिसूजा को लिया है, उसके बाद हमने लिया है ए निक्सॉन को, उसके बाद एन नानको को लिया है। तीनों की तीनों काफ़ी बढ़िया बल्लेबाज है, काफ़ी भरोसेमंद है, ज़रूर आप इन पर दाव लगा सकते हैं। चलते ऑलराउंडर पर तो डी काश्मीरा को हमने फिर से लिया, एफ महमूद को तो हम हर टीम में लेने ही वाले, इनको भी इस टीम में लिया है। दोनों को इस टीम में शामिल करने के बाद हमने ए रसूल को वापस लिया है। तो बैटिंग में ऑलराउंडर में ज़्यादा चेंजेस नहीं किए हमने। अब चलते हैं गेंदबाजी पर। तो गेंदबाजी में आप देख सकते हैं डी विनू को हमने वापस लिया है, ए जेकब को लिया है और एच यूसुफ को लिया है। तो ज़्यादा मतलब चेंजेस नहीं है इस टीम में, दो तीन चेंजेस हमने किए हैं क्योंकि ज़्यादा रिस्क नहीं लेना है हमको। तो ये भी टीम आप ज़रूर ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। स्मॉल लीग को के लिए भी ये टीम यूज़ कर सकते हैं। तो फिर से कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं किसको कैप्टन और वाइस कैप्टन हम बना सकते हैं। तो इस टीम का कैप्टन हमने बनाया है एफ महमूद को, जैसे कि आपने स्टैट्स में देखा था, काफ़ी बढ़िया प्रदर्शन है, काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर है, बैटिंग और बॉलिंग दोनों से अच्छा खेलते हैं, तो ज़रूर आप इन पर दाव लगा सकते हैं। तो वही हमने डी विनू को वाइस कैप्टन बनाया, बॉलर है लेकिन काफ़ी अच्छे पॉइंट दे रहे हैं, तो ज़रूर आप इनके साथ भी जा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब एक बार फिर से टीम प्रीव्यू ज़रूर करा दूंगा मैं दोस्तों। देख सकते हैं हमने यहाँ पे दो कीपर लिए, डिसिल्वा को तो लिया ही, एच बर्को को भी इस टीम में शामिल किया है। तीन बल्लेबाज है, ए निक्सॉन को लिया है, डी के डिसूजा को लिया है, एन नानको को लिया। तीनों के तीनों बल्लेबाज काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी अच्छे रन बना रहे हैं, काफ़ी अच्छे फॉर्म में है, ज़रूर आप इनके साथ जा सकते हैं। वही हमने तीन ऑलराउंडर को लिया है, ए रसूल, एफ महमूद को और ए डी काशी रेमो को लिया है। तो ये भी काफ़ी बढ़िया है, तीनों के तीनों ऑलराउंडर बैटिंग और बॉलिंग दोनों में आपको अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं। इसके बाद हमने तीन गेंदबाज लिए हैं, ए जे, जेकब को लिया है, एच यूसुफ को लिया है और डी विनू को लिया है। तो ये भी काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है, ज़रूर आप इनके साथ भी जा सकते हैं। काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है। कैप्टन हमने बनाया एफ महमूद को, तो वाइस कैप्टन डी विनू को हमने बनाया। काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, ज़रूर आप इनके साथ भी जा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। ये भी मुझे सेफ लग रहा है कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए, तो आप चाहे तो चेंज कर सकते हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ज़रूरत पड़ेगी। तो ये भी टीम हम हमारी काफ़ी बढ़िया बन चुके हैं। इस टीम को भी हम सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम को एडिट करके यहाँ पे देख लेते हैं। तो तीसरी टीम में मैंने पहले दोनों कीपर को नहीं लिया, डिसिल्वा और एच बेरको को नहीं लिया, क्योंकि उन दोनों को ही हर टीम में लेंगे तो दूसरे दो कीपर अगर अच्छा परफॉर्मेंस कर देते तो हम हमको पॉइंट काफ़ी कम मिलेंगे। तो इस वजह से मैंने इस टीम में ओ रसूल को रखा है और वी हरिस्तो को रखा है। तो इस तरह से दो कीपर को हमने लिया है। फिर से बैटिंग पर हमारे पास के डिसूजा है, उसके बाद हमारे पास है ए निक्सॉन और एन नॉनको को हमने इस टीम में शामिल किया है। तो इस बार के काशिर को वापस लिया है, एम एफ महमूद को भी हंड्रेड परसेंट हम लेने वाले। तो यहाँ पे ए रसूल को वापस लिया है, ये तीनों की तीनों वैसे ही है। हमारे पास गेंदबाजी में चलते डी विनू को लिया है, लेकिन ए जैकब को भी लिया है और ए कासा काताजास्की को भी इस टीम में शामिल किया है। काफ़ी बढ़िया टीम है दोस्तों और संतुलित टीम है, अच्छी टीम बन रही है। ज़रूर आप इसे भी ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो फिर से कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हो, कैप्टन और वाइस कैप्टन के बारे में सोच लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने ए निक्सॉन को कैप्टन बनाया, काफ़ी बढ़िया प्लेयर है ऑलराउंडर और अच्छी खासी बैटिंग करते हैं, इस वजह से मैंने इनको कैप्टन बनाया। तो वही वाइस कैप्टन की बात करें तो ए जेकब को मैंने बनाया, ये भी काफ़ी बढ़िया फॉर्म में और अच्छी खासी विकेटें इनको मिल रही है। ज़रूर आप इनको भी कैप्टन या वाइस कैप्टन ज़रूर बना सकते हैं। तो इस तरह से ये भी टीम हमारी बन चुकी है, काफ़ी बढ़िया टीम है। ज़रूर आप इसे ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं। टीम प्रीव्यू करा देता हूँ एक बार। ओ रसूल को हमने लिया है, बी हरिस्तो को लिया है, वही हमारे पास तीन बल्लेबाज फिर से ए निक्सॉन को लिया, के डिसूजा को लिया, एन निको को नाको को लिया। उसके बाद डी काशी सिमरो को लिया है, उसके बाद एफ महमूद को लिया है और ए रसूल को लिया है। इस तरह से तीन ऑलराउंडर हमारे पास है दोस्तों। तो वही तीन गेंदबाज है, ए जेकब, डी विनू और काता झास्की को हमने झास्की को लिया है। तो काफ़ी बढ़िया टीम है दोस्तों, ज़रूर आप इसे भी ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग दोनों के लिए लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। तो इस तरह से कैप्टन हमने ए निक्सॉन को बनाया है, तो वाइस कैप्टन ए जेकब को बनाया है। ये भी थोड़ा हटके सोचा है क्योंकि ग्रैंड लीग अगर जीतनी है तो थोड़ा हटके सोचना होगा दोस्तों, तभी आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या फिर उसमें अच्छा खासे अर्निंग कर सकते हैं। तो इस तरह से ये भी टीम काफ़ी बढ़िया है, ज़रूर आप इस पर भी दाव लगा सकते हैं ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग के लिए। तो चलिए दोस्तों इस टीम को भी क्लोज कर देते हैं और सेव कर देते हैं। दोस्तों I hope आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा क्योंकि मैंने काफ़ी अच्छी अच्छी टीमें बताई, काफ़ी अच्छे प्लेयरों के स्टैट्स दिखाए। तो अगर पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, साथ ही साथ मुझे कमेंट कीजिए कि आपको कौन सी टीम सबसे ज़्यादा पसंद आई और किस कैप्टन और वाइस कैप्टन के कॉम्बिनेशन के साथ आप जाना चाहेंगे। साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करना ना भूलिए ताकि उनको भी थोड़ी अर्निंग हो जाए।
और दोस्तों आखिर में फिर से कहूँगा, अगर मेरा चैनल आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया या फिर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह के अच्छे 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 वीडियोज़ आप तक सबसे पहले पहुँचे। और साथ साथ बेल आइकॉन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक करना भी ना भूलें। तो ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।